आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे Tips and Tricks लेकर आई हूँ जो आपके किचन के काम को बहुत आसान कर देंगे, यानी कि अब आपको घंटों तक किचन में खड़े होने की ज़रूरत नहीं है, सारे काम आप मिनटों में ख़त्म कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टिप है मलाई को लेकर के। जब हमारे पास मलाई इकट्ठी हो जाती है तो उसे हम ब्लेंड करके इस तरीके से मक्खन या घी निकाल लेते हैं, पर सर्दियों में कभी-कभी जल्दी से मक्खन नहीं निकलता है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा हल्का गुनगुना पानी डाल देंगे और अब इसे ब्लेंड करेंगे तो इसमें से मक्खन बहुत ही जल्दी और आसानी से निकल आता है। ये देखिए, बस कुछ मिनटों में ही मक्खन आ गया है। और अब इसमें से लस्सी या छाछ हम अलग कर देंगे और जो मक्खन है उसमें पानी डाल देंगे और इसको इस तरीके से अच्छे से वॉश कर लेंगे ताकि इसमें जितना भी एक्स्ट्रा खट्टापन है वो निकल जाएगा। और अब मक्खन को अलग कर लेंगे इस पानी से। अब मैंने एक प्लेट के ऊपर यहाँ पर फॉइल पेपर लगा दिया है और इसके ऊपर ये मक्खन निकाल लेंगे। और अब आप इसे फिंगर से या फिर स्पैचुला से बिल्कुल फ्लैट कर दीजिए। जितनी मोटी लेयर आप बनाना चाहते हैं उतनी बना सकते हैं। और अब इसे आधे घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये देखिए, जब ये पूरी तरह सेट हो गया है तो हम इसे इस तरीके से चाकू से क्यूब्स में काट लेंगे। सर्दियों में सभी को पराठे या फिर साग या फिर पूड़ी पसंद होती है, तो अगर आप ये पराठे और साग के ऊपर ये बटर अगर आप डालना पसंद करते हैं तो बस इस तरीके से क्यूब्स में डाल दीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, मतलब खाने का स्वाद दोगुना हो जाता है। और अब इन बटर के क्यूब्स को किसी भी बॉक्स में रख करके फ्रीज़र में रख सकते हैं और चाहे तो फ्रिज में रख लीजिए, जैसा आप चाहें। और इस तरीके से रखने से इसमें जल्दी से स्मेल भी नहीं आती है और आप इन्हें लंबे समय तक यूज़ भी कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप है ऑयल को लेकर के। सरसों का तेल हम जब भी यूज़ करते हैं तो उसे पहले धुआं उठने तक गर्म करना पड़ता है, तो उसमें टाइम काफ़ी लगता है हर बार। तो मैं क्या करती हूँ, एक कढ़ाई में हम एक लीटर ये सरसों का तेल डाल लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर रख देंगे जब तक कि इसमें से बढ़िया सा धुआं नहीं उठ जाता, ये अच्छे से गर्म नहीं हो जाता। ये देखिए, जब इसमें से धुआं उठने लग गया है तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और ये देखिए, ऑयल जो है काफ़ी लाइट हो जाता है गर्म होने के बाद। और जब ये रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो जाएगा तो हम इसे वापस बॉटल में डाल करके रख लेंगे। ऐसा करने से जब भी आप सब्जी बनाएंगे तो आपको हर बार ऑयल को गर्म नहीं करना पड़ेगा, बस सीधा सब्जी बना सकते हैं। नेक्स्ट टिप है अदरक को लेकर के। सर्दियों में जब अदरक आती है हम थोड़ी सी यूज़ करते हैं, बाकी की बची हुई अदरक या तो सूख जाती है या फिर ख़राब हो जाती है। तो हम क्या करेंगे, अदरक को लेकर के इस तरीके से छील लेंगे और इसे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। और अब इसे चॉपर में हम बिल्कुल बारीक कर लेंगे। आप चाहें तो ग्राइंडर जार में पीस सकते हैं या फिर कद्दूकस भी कर सकते हैं। और अब ये इसको हम यहाँ प्लेट के ऊपर हाथ से ही इस तरीके से छोटे-छोटे इसके क्यूब्स बना लेंगे या फिर आप रख लीजिए छोटे-छोटे पोर्शन में करके, और फिर इसे फ्रीज़र में रख देंगे आधे घंटे के लिए ताकि अच्छे से सेट हो जाएगी। और ये देखिए, जब ये अच्छे से सेट हो गई है तो हम इसे यहाँ पर निकाल लेंगे। और अब आप इसे किसी भी बॉक्स में डाल करके फ्रीज़र में रख लीजिए। जब भी आपको चाय में डालना हो या सब्जी में डालना हो या किसी भी चीज़ में अदरक को यूज़ करना हो तो अब आपको बार-बार उसे धोना, कद्दूकस करना या फिर काटना पीसना नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और ऐसा करने से अदरक की वेस्टेज भी नहीं होती है।
और नेक्स्ट टिप है मसाले को लेकर के। तो आज हम जल्दी से एक ऐसा मसाला बनाएंगे कि आप फटाफट से सब्जी बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक किलो प्याज को छील लिया है और इसको हम छोटे टुकड़ों में काट कर इस तरीके से चॉपर में कर लेंगे। आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं। और अब मैं कढ़ाई में एक कप सरसों का तेल डाल रही हूँ। ये वही तेल है जिसे हमने गर्म करके ठंडा किया हुआ है। और जैसे ही हल्का गर्म हो गया है हम इसमें यहाँ पर ये प्याज डाल देंगे और इनको बढ़िया से भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे क्योंकि इसमें अभी पानी काफ़ी होता है प्याज में, तो इसीलिए। अब इसी में ही मैं यहाँ पर ये अदरक डाल दूंगी, जो कि मैं चार से पाँच पीस डाल दूंगी क्योंकि मैं हर सब्जी में लहसुन नहीं डालती हूँ। अगर आप लहसुन भी डालते हैं तो आप दो चम्मच अदरक और दो चम्मच लहसुन डाल दीजिए। और अब इसको भी इसके साथ ही भूनने के लिए रख देंगे। अब मैंने यहाँ पर ये सात सौ ग्राम देसी टमाटर लिए हैं। ये काफ़ी खट्टे होते हैं। अगर आप बॉम्बे वाले टमाटर ले रहे हो जो कि बहुत ज़्यादा खट्टे नहीं होते हैं तो आप एक किलो टमाटर ले लीजिए और इनको भी हम धो करके और काट के चॉपर में डाल देंगे और इनको भी बिल्कुल बारीक कर लेंगे। ये देखिए हमने यहाँ पर टमाटर को कर लिया है। और यहाँ पर प्याज देखिए जब अच्छे से भुन गए हैं तो हम इसमें यहाँ पर दो चम्मच देगी मिर्च पाउडर डाल देंगे और साथ ही एक चम्मच नमक डाल देंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए हमने यहाँ पर अच्छे से भून लिए हैं। तो अब इसमें हम ये टमाटर डाल देंगे और टमाटर को भी हम तब तक भून लेंगे जब तक ये अच्छे से मतलब मसाला ना तैयार हो जाए या फिर इसमें ऑयल ना सेपरेट हो जाए। और ये मसाला अगर आप एक बार रेडी करके रख लेते हैं तो उसके बाद आप इससे बहुत सारी सब्जियां बना सकते हैं, जैसे दम आलू, आलू मेथी, आलू गोभी या जो भी सब्जी में आप जैसे मसाला काट के यूज़ करते हैं तो आप उसकी जगह पर ये तैयार किया हुआ मसाला यूज़ करेंगे तो आपकी सब्जी फटाफट बनकर तैयार हो जाती है। और सर्दियों में बार-बार सब्जियां काटना धोना बहुत ठंड लगती है, मतलब तो मुझे तो ये काम बहुत आसान लगते हैं। तो एक ही दिन में ये करके रख देती हूँ और पूरे हफ्ते की तैयारी हो जाती है, समझ लीजिए। और ये देखिए ये हमारा मसाला तैयार हो गया है। अगर आप इसे फ्रेश यूज़ करना चाहते हैं तो फ्रेश कर लीजिए या फिर इस तरीके से चम्मच से एक प्लेट में रख ले, रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने दें, फिर आप इसे फ्रीज़र में रख दें आधे घंटे के लिए। और जब ये जम जाएगा तो आप इसे किसी भी एयर टाइट बॉक्स में रख के फ्रीज़र में स्टोर कर लीजिए। और जब भी आपको सब्जी बनानी हो तो आप इसमें से दो या तीन क्यूब्स यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप है पालक को लेकर के। पालक जब भी आती है तो थोड़ी ज़्यादा ही होती है हमेशा, क्योंकि थोड़ी सी पालक यूज़ होती है। और फिर जो बची हुई पालक है उसको हम क्या करेंगे, गर्म पानी में डालकर हम और दो मिनट के लिए इसको बॉईल कर लेंगे। फिर इसे डायरेक्ट ठंडे पानी में डाल देंगे और फिर ठंडे पानी से इसका एक्स्ट्रा पानी सारा निकाल के हम इसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसका फाइन पेस्ट बना के और किसी भी एयर टाइट बॉक्स में रख के इसे फ्रीज़र में रख दीजिए। जब भी आपको पालक पनीर बनानी हो या कभी भी पालक की पूरी, पालक का पराठा बनाना हो तो आप इसमें से यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप है मेथी को लेकर के। जब भी हम मेथी लाते हैं तो वो बंडल में होती है तो वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। तो इस तरीके से अगर आप उनके पत्ते तोड़ के रख लेंगे और फिर इन्हें सूखा ही रखें तो आप इन्हें फ्रीज़र में चार से पाँच दिन तक स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते। फिर आप इसकी चाहे सब्जी बनाएं या फिर इसे पूड़ी पराठे में यूज़ करें।